DESHBHAKT पर हम ये बात पहले भी कह चुके हैं, फिर से कह देते हैं। हमारे देश में जितनी भी democracy बची खुची है वो कोर्ट्स की बदौलत, खासकर कि कुछ हाई कोर्ट्स और supreme court की बदौलत ही है। democracy के बाकी जो स्तंभ हैं वो टूट के ध्वस्त हो चुके हैं। विपक्ष के नेपो नेता को आपस में लड़ने से फुर्सत मिले तो वो अपने निकम्मेपन पर ध्यान दे। मेन स्ट्रीम मीडिया सालों से कोठे पे बादशाह सलामत की गोदी में बैठी हुई है। डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जिसका काम था सरकार को चेक एंड बैलेंस करना, वो खुद ही कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियाँ चीतड़े उड़ा रही है। ऐसा नहीं है कि इससे जनता में कोई क्रोध है या जनता पर कोई असर पड़ा है कि प्रजा में त्राही त्राही हुई है, democracy खतरे में है, democracy खतरे में के नारे लग रहे हैं। अरे जनता भी मस्त है अपने अस वर्सेस देम, खालिस्तान, जिहादी, टुकड़े टुकड़े गैंग, मुगलों से बदला वाला हाई क्वालिटी अफीम फूकने में वो एकदम मस्त है, व्यस्त है। अब आमदनी खस्ता हो, नौकरी ना मिले, 80 करोड़ लोग फ्री राशन पर बैठे हो, लेकिन प्राउड वाली फीलिंग है ना, क्योंकि बुलडोजर तो चल रहा है, बाकी सब
सह लेंगे थोड़ा सा।
इसीलिए जब अकस्मात एक हफ्ते में supreme court एक नहीं दो दो ऐसे फैसले सुना देती है जिससे कॉन्स्टिट्यूशन का सम्मान, कोर्ट की गरिमा बढ़ती है, तो कुछ अचंभा सा तो लगता है। चलो छोटा और झूठा ही सही, लेकिन आशा की एक किरण तो जगती है कि देश के संविधान की रक्षा करने वाले अभी लोग बाकी हैं। लेकिन the question is कब तक? पहले ElectoralBonds पर फैसला 5 साल की देरी के बाद ही सही, जब हजारों करोड़ों रुपए की धांधली हो चुकी थी, जब तब जाकर supreme court ने इस पूरे स्कीम को गैर संवैधानिक घोषित कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल। लेकिन 5 साल तक दीमक लगती रही, कीटनाशक दवा लेकर हम साइड में खड़े रहे, तमाशा देखते रहे। ElectoralBond scam पर पूरा एक एपिसोड बनाया है, टाइम मिले तो देख लीजिएगा। पिछले 10 सालों में सरकार को चुनौती देने वाला शायद सबसे अहम फैसला है। वैसे जनता ने तो ElectoralBonds को मास्टर स्ट्रोक मान ही लिया था, अब गोभी जी ने किया है, कुछ सोच के ही किया होगा। उन्हें शायद कोर्ट के इस बड़े फैसले के बाद भी कुछ गलत नहीं दिख रहा है ElectoralBonds में, दिखता तो सिर्फ बुलडोजर है जनता को। और अब 20 फरवरी को supreme court की दहाड़ फिर से सुनने को मिली, जब chandigarh mayoral election में खुलेआम धांधली के केस में supreme court ने प्रिसाइडिंग ऑफिसर अनिल मसीह पर जोर से फटकार लगाई।
Mr. Masih, I'm asking you questions. If I find that you are not giving me a truthful answer, you'll be prosecuted.
Supreme court ने साफ पाया कि democracy के साथ chandigarh mayoral election में खिलवाड़ हुआ था, कोर्ट में झूठ बोला गया और बीजेपी के उम्मीदवार को इतना सब होने के बाद भी जितवाने की हर कोशिश की गई। supreme court के अंदर भी supreme court को वोट की रिकाउंटिंग करवानी पड़ी और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस की जो अलायंस के कैंडिडेट थे कुलदीप कुमार, वो फिर chandigarh mayoral election के विजेता घोषित कर दिए गए। लेकिन इलेक्शन के बाद 3 आपके काउंसलर्स बीजेपी के पास भी चले गए हैं, तो हो सकता है कि ये जीत काफी टेम्पररी हो और बीजेपी का कैंडिडेट फिर से मेयर बन जाए कुछ दिनों में। लेकिन DESHBHAKT का आज का ये एपिसोड मेयोरल इलेक्शन कौन जीता है चंडीगढ़ में उसके ऊपर नहीं है।
ये सारा कुछ खेल supreme court में होने के 24 घंटे बाद भी मैं बस ये समझने की कोशिश कर रहा हूं कि हमारी democracy को खत्म करना कितना आसान है और इसकी परमिशन जनता ने देकर भी रखी है। जी हां, समझाता हूं कैसे।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अनिल मसीह चंडीगढ़ मेयरल इलेक्शंस में प्रिसाइडिंग ऑफिसर, जो कि बीजेपी के चंडीगढ़ यूनिट से एक दशक से जुड़े हुए थे, वेरी फेथफुल। अब वो लोग के सामने कैमरा रोल होने के बावजूद खुलेआम वोटिंग के बैलेट पेपर्स को डिफेस कर सकता है, उन्हें अवैध घोषित कर सकता है। मिस्टर अनिल मसीह को इतना कॉन्फिडेंस था कि कैमरा जाए भाड़ में, एक बार democracy के साथ ये चीरहरण मैं कर दूं, उसके बाद तो मेरे आका, मेरे हैंडलर, मेरे सुप्रीम लीडर मुझे संभाल ही लेंगे, he will take care of me. इतना कॉन्फिडेंस कि आठ वैलिड बैलेट्स को इनवैलिड घोषित कर दिया और बीजेपी के काउंसलर को अवैध रूप से मेयरल इलेक्शन जितवा भी दिया। और मसीह का यह कैलकुलेशन गलत भी नहीं था। हमारी democracy इतनी गहरे खाई में है कि आदमी सोच समझ के ही ये सारा काम करता है, गलती से नहीं करता है। अगर, अगर supreme court ने इस मैटर में अर्जेंट इंटरवेंशन नहीं करी होती तो लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता इस घटना से। कैमरा पर democracy का कत्लेआम हो रहा है, लेकिन लोगों को टस से मस नहीं होती, उन्हें कोई परेशानी नहीं होती, हो गया, हो जाती है ऐसी चीजें बड़ी-बड़ी देशों में। इनफैक्ट मसीह के डिफेंस के लिए कई गोदी मीडिया लोग सामने भी आ चुके थे। जुझारू प्रचारक, अभी जुझारू एंकर सुशांत सिन्हा ने तगड़ा डिफेंस पेश किया, माउंट किया कि देखिए मैं आपको ब्लैक बोर्ड पर समझाता हूं, मैं बिट बाय बिट आपको समझाता हूं कि मसीह तो अपना ड्यूटी कर रहे थे, कहां गलत काम कर रहे थे।
सारे कागज पे लिख रहे हैं, एक ही जगह पे लिख रहे हैं और इसीलिए ये टैंपरिंग नहीं बल्कि चुनावी प्रक्रिया का हिस्सा टाइप नजर आता है।
कई लोगों ने इस जुझारू एंकर को सुना होगा, मुंडी भी हिलाई होगी, हाँ सही बोल रहा है ये सुशांत, ये सोरोस की साजिश होगी मसीह को फंसाने के लिए, देश को बदनाम करने के लिए। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हमारे मदर ऑफ democracy होने की नींव रखता है और उसी प्रोसेस पे अनिल मसीह जैसे लोग जानबूझकर मूत के चले जाते हैं और जनता कहती है अब ठीक है, कर भी क्या सकते हैं, इसी को पी लेते हैं। पांच साल से भी ज्यादा लगा ElectoralBonds की धांधली समझने पे। फिर supreme court को chandigarh mayoral election में दो तीन बार सुनवाई करनी पड़ी। देश का सबसे बड़ा कोर्ट जिसके पास कठिन जटिल कॉन्स्टिट्यूशनल मामले आते हैं, वो एक मेयोरल इलेक्शन की एम्पायरिंग कर रहा है आज के डेट में। यह खुश होने की बात है या दुखी होने की कि टॉप से लेकर बॉटम तक हमारे इलेक्शन प्रोसेस का हर एक पुर्जा उसे करोड़ किया जा रहा है, उसे खराब किया जा रहा है, प्रोसेस को दबाया जा रहा है, धांधली हो रही है। और अभी तक मैंने ईवीएम की बात ही नहीं की, वहां तक तो हम पहुंचे ही नहीं, जहां मैल फंक्शनिंग EVMs की बात ले लो, वीवीपैट स्लिप्स की बात ले लो, मैचिंग की बात ले लो, ईवीएम मैल फंक्शनिंग की बात ले लो, ईवीएम मैन्युफैक्चरर की बात ले लो।
अब इन सब के सवाल को लेकर मीडिया में ना कोई खबर है, ना आपको कोई फिक्र है। लेकिन chandigarh mayoral election ने यह जरूर दिखा दिया है कि जीतने के लिए बीजेपी किस हद तक जा सकती है और पकड़े जाने के बाद भी आखिरी दम तक मस्सी और उनका पक्ष लड़ता रहा कि किसी तरीके से भाई मेयर की जो कुर्सी है, जो गद्दी है, वो बीजेपी को ही मिले। समझाता हूं कैसे। कोर्ट की प्रोसीडिंग्स देखते हैं। अब supreme court की प्रोसीडिंग्स के कुछ क्लिप सोशल मीडिया पर ऑलरेडी वायरल हैं। ये वाला जुर्म इतना ओपन और इतना घिनौना था कि सीजेआई चंद्रचूड़ ने भी साफ-साफ फैसला अपना सुनाया। ए अनिल मस्सी बीजेपी के नॉमिनेटेड काउंसलर, इन्होंने जानबूझकर आठ बैलेट पेपर्स को डिफेस किया ताकि इनवैलिड घोषित कर दिया जाए और बीजेपी इलेक्शन जीत पाए। दो, मस्सी अपने ड्यूटी में फेल हो चुके थे, साथ ही साथ कोर्ट में भी इन्होंने झूठी गवाही दी, इसीलिए उनके खिलाफ सीआरपीसी की धारा 340 के खिलाफ एक्शन भी लिया जाए। कोर्ट ने सुनवाई के पहले दिन मस्सी को साफ-साफ वार्निंग दे दी थी कि वो supreme court के सामने हैं तो सच बोले, नहीं तो कार्रवाई होगी उनके खिलाफ। मस्सी ने तब भी, तब भी कोर्ट के सामने झूठ बोला। देखिए मिलोर्ड, यहां एक डॉट था, यहां पेपर थोड़ा मुड़ा हुआ था, इसीलिए उनके असेसमेंट के अनुसार उन्होंने आप वाले जो सारे बैलेट्स थे उन्हें अवैध घोषित कर दिए। अब सोच के देखो देश में तमाशा क्या चल रहा है। कैमरा में पकड़े गए, कोर्ट में घसीटे गए, लेकिन कॉन्फिडेंस इतना है कि पापा बचा लेंगे कि यहां भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने आप झूठ बोल रहे हो। अंत में चीफ जस्टिस ने वो बैलेट्स कोर्ट में मंगवाए, मस्सी को दिखाया कि भैया देखिए आपने ये जो लाइन खींचा है उसके अलावा बैलेट्स बिल्कुल वैध हैं, अभी भी वैध हैं, इनमें कुछ भी गलत नहीं है। मंजर तो देखो, चोर रंगे हाथों पकड़ा जाता है, चोरी का सामान हाथ में मिलता है, गवाह बगल में मौजूद है, सीसीटीवी रिकॉर्डिंग है, फिर भी बचाओ पक्ष क्या बोलता है, बचाओ में मुकुल रोहतगी क्या बोलते हैं कि देखिए ये सब फ्रॉड थोड़े ना, स्कैम थोड़े ना, democracy का कत्ल थोड़े ना, हो सकता है इनकी असेसमेंट सही हो या इनकी असेसमेंट गलत हो। आर्ग्यूमेंट्स फिर इतने बचकाने लेवल तक पहुंच गए कि चीफ जस्टिस को सीसीटीवी रिकॉर्डिंग्स मंगवानी पड़ी। कहा गया देखिए थोड़ा मनोरंजन कर लेते हैं, थोड़ा मनोरंजन तो सबके लिए अच्छा ही है, मनोरंजन ही तो चल रहा है। कोर्ट में लोग हंसे, SupremeCourtOfIndia में लोग मनोरंजन कर रहे थे, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों हंसी नहीं आई। वैसे तो नेता, अभिनेता और सोसाइटी को लेकर हम हंसी मजाक करते रहते हैं आए दिन, लेकिन यहां थोड़ा रोना आया कि SupremeCourtOfIndia जिसके पास इतने सारे पेंडिंग केसेस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस हैं, इतने सारे बेल एप्लीकेशंस हैं, इतने सारे फर्जी केसेस जो सरकार ने दाग के रखे हैं, लेकिन उस सबको छोड़ के एक मेयोरल इलेक्शन के फ्रॉड की सुनवाई चल रही है दो तीन दिनों से। क्या supreme court को मेयर, काउंसलर, अब पंचायत इलेक्शन में भी घुस घुस के democracy को बचाना पड़ेगा? क्या हमारे सिस्टम में जंग इतनी बुरी तरीके से लग गई है? अच्छा, इतना कुछ होने के बाद, चिट्ठा खुलने के बाद, पैंट उतरने के बाद, एक साधारण पार्टी या एक साधारण इंसान बोलता सॉरी मिलॉर्ड और वहां से निकलने की कोशिश करता।
लेकिन ये तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है और इन्हें तो democracy की परिभाषा लगती है माइट इज राइट। रिपब्लिक का अर्थ क्या होता है, रूल ऑफ लॉ क्या होता है, आ, ये सब तो भूल जाओ, ये तो ज्यादा एक्सपेक्टेशन हो गया। मसीह को तो पार्टी ने पहले ही साइड में फेंकने का डिसाइड कर दिया था। उसके ऊपर बीजेपी के इनकम्बेंट मेयर मनोहर सोनकर ने भी रिजाइन कर दिया कोर्ट हियरिंग से बिल्कुल पहले। <laughs> नहीं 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 नहीं, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते नहीं। मॉरल शब्द कहां से ले आ रहे हो, पॉलिटिक्स की बातें हो रही हैं आज के डेट में। प्लान यह था कि कोर्ट में यह मांग रखी जाए कि ठीक है, अच्छा ठीक है यार, तुमने हमें पकड़ लिया, हो जाती है गलती कभी-कभी फिक्सिंग करते हुए, बड़े-बड़े पार्टीज में ऐसी छोटी-छोटी गलतियां हो जाती है, लेकिन अब, अब क्या, मेयर की पोस्ट तो खाली है, तो मिलॉर्ड करवा दो फिर से इलेक्शन। हुआ यूं कि कोर्ट हियरिंग से पहले तीन आम आदमी पार्टी के काउंसलर बीजेपी के पास चले गए, तो अगर आज के डेट में इलेक्शन हो तो आम आदमी पार्टी और आईएनसी की जो अलायंस है जो जीती थी वो हार जाएगी। तो प्ले तो यह था कि ठीक है करवा दो फिर से इलेक्शन, लेकिन कोर्ट ने कहा कि वो इलेक्शन को रद्द नहीं करेगी क्योंकि धांधली बस काउंटिंग में हुई थी, ना कि पूरे इलेक्टोरल प्रोसेस में। री इलेक्शन से पूरे डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स की बर्बादी होगी। यहां कोर्ट ने संविधान का आर्टिकल 142 को याद करते हुए कहा, और यह बहुत इंपॉर्टेंट है, यह मैं कोट करना चाहूंगा, This court is duty bound, particularly in the context of Article 142, to do complete justice to ensure that the process of electoral democracy is not allowed to be thwarted by such subterfuge. By allowing such a step to take place would be disruptive of the most valued principles in the edifice of democracy in our country that depends. We therefore are of the view that the court must step in in such exceptional circumstances to ensure the basic mandate of electoral democracy, albeit in the local participatory level, is preserved. अब ये आर्टिकल 142 इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? देखिए, हमारे संविधान को बहुत सोच समझ के बनाया गया है, इसीलिए बहुत लोग इसे बदलना भी चाहते हैं। आर्टिकल 142 supreme court को यह अधिकार देता है कि वो पूर्ण न्याय करे जब दो पार्टी आपस में झगड़ रहे हो, लड़ रहे हो, और जब लॉ में, संविधान में कोई साफ सोल्यूशन ना हो, तब supreme court के कंधों पर यह बात आती है कि फैसला वो करे सारे फैक्ट्स को ध्यान में रख के। supreme court ने फैक्ट्स देखा, सारे इनवैलिड वोट्स जो कि आपके काउंसलर के नाम थे उन्हें वैलिड घोषित किया। आप और कांग्रेस के 20 वोट बने, बीजेपी के 16 वोट बने, और इसी के साथ आम आदमी पार्टी और आईएनसी के जो कैंडिडेट हैं और पिटिशनर इस केस में मिस्टर कुलदीप कुमार को घोषित कर दिया as the lawful mayor of the Chandigarh municipal corporation. है तो यह केस chandigarh mayoral elections का छोटा सा केस है, लेकिन इसका फॉल आउट और भी गहरा हो सकता है। क्या हो, क्या हो अगर supreme court ईवीएम केस की सुनवाई में भी आर्टिकल 142 इन्वोक कर दे, VVPAT matching, paper trail compulsory कर दे, ईवीएम स्टोरेज के रूल्स को और मजबूत कर दे। DESHBHAKT पर हम हमेशा कहते आए हैं कि मास स्केल ईवीएम हैकिंग तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन पेपर ट्रेल तो होना चाहिए, मैचिंग जरूर होना चाहिए। और इतना ऑब्फिस्केशन क्यों है? आप छुपाने की कोशिश क्यों करते हो जब भी कोई सवाल आता है ईवीएम पर? और जब ईवीएम गलत रिपोर्टिंग करता है, मैलफंक्शन करता है, तो एक ही पार्टी को वोट क्यों जाता है?
देखिए, ईवीएम पर एक एपिसोड बन सकता है, लेकिन जनता को भी फर्क पड़ना चाहिए। ठीक है, ईवीएम पर एक पूरा एपिसोड बनाएंगे, छप्पन हजार कमेंट्स होने चाहिए जिसमें सिर्फ आप ईवीएम लिख दो, देखते हैं कितना मैटर करता है आपको। छप्पन हजार कमेंट्स होंगे, अगर ईवीएम लिखा होगा तो बनाएंगे एपिसोड विद ऑल द खुला चिट्ठा काला चिट्ठा ऑफ EVMs। लेकिन इस दूसरे बड़े Judgement जो एक हफ्ते में आया है, इसमें बहुत सारे सवाल हैं जिसका जवाब हमें मिला नहीं है, और इस पे पॉलिटिक्स भी काफी गरमा रही है। राहुल गांधी ट्वीट करते हैं, कहते हैं मस्ती तो मोहरा है, पीछे मोदी का चेहरा है। जो इतना कॉन्फिडेंस से इस बंदे ने ये सारा काम किया कैमरा रोलिंग करते हुए, अपने आप तो किया नहीं होगा। सेल्फ मोटिवेशन इतना कहां होता है, इतना तो एडिटर में होता तो हम और कहां होते।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
एनीवे, सेल्फ मोटिवेशन तो नहीं हो सकता है। 19 वोट्स अब बीजेपी के पास भी हैं, तो क्या अब फिर से सत्ता बदल होगी, फिर से mayoral election, no confidence etcetera, वो तमाशा फिर से होगा? सोचो अगर ये ईवीएम से वोटिंग होती और बैलेट पेपर होते ही नहीं, तो आप फिर बाद में मैच भी नहीं कर पाते, जो कि सरकार चाहती है कि ये सब पेपर मैचिंग हटाओ, सीधे ईवीएम बटन दबाओ, बस सब डिजिटल हो। और क्या ये पहले से प्लान था? क्योंकि मीडिया को हटाकर आपने दूसरे रूम में डाल दिया था, तो ये जो रिगिंग होने वाली थी, ये क्या अच्छी तरीके से सोची समझी रिगिंग थी? ये सारे सवाल हमें पूछने चाहिए और ये सारे सवाल हम और आप ही पूछेंगे, क्योंकि देश के जो सोशल मीडिया पर बड़े-बड़े रखवाले हैं, जैसे परेश रावल, हमने उनसे पूछा, भाई संदेश खाली पर तो आप लोग बहुत बोलते हो, आईटी सेल बहुत बोलते हो, इस पर भी थोड़ा बोल दो। हमने भी बनाया एपिसोड संदेश खाली पर, लेकिन जब ये वाला हो रहा है, जब democracy का रेप हो रहा है, तो उस पर भी तो बनाएंगे। लेकिन वहां चुप। कंगना से भी पूछा, वहां भी उन्होंने मुंह बना दिया। भाई ये पेशेवर चाटुकार सवाल उठाया ना उठाए, आप तो सवाल उठाओ जब सामने दिख रहा है, कैमरा पर दिख रहा है कि democracy का गला घोटा जा रहा है, आप तब भी मौन व्रत धा-, धारे पड़े हुए। भाई इतनी भी भक्ति क्या कि पापा से दो सवाल नहीं पूछ सकते हो? अरे थोड़ी सी हिपोक्रेसी कम करो भैया, देश को आगे रखो, संविधान को आगे रखो, supreme court को आगे रखो, रूल ऑफ लॉ को आगे रखो, उसके बाद पापा को लगा देना, पापा कहीं नहीं जा रहे, लेकिन दो चार सवाल पूछ लो भाई।